क्या हाल है बच्चों? और तो आज ये वीडियो बेटा जो होने वाला है ये Jammu Kashmir वाले बच्चों के लिए होने वाला है। तो बेटा याद रखना, इस वीडियो को जो भी बच्चा देख रहा है वो Jammu Kashmir से अगर बाहर है और वो Jammu या Kashmir के किसी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता है तो वो ऑल इंडिया कोटा के तहत ही जा सकता है। जब बेटा मैं यहाँ पर स्टेट कोटा की बात करूँगा तो उसके अंदर अलग तरह की रिजर्वेशन टर्म्स का यूज़ होगा, तो उनको देख उनको सुनकर पैनिक होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बेटा आप स्टेट काउंसलिंग से तो वहाँ पर जा नहीं सकते। स्टेट काउंसलिंग से वही बच्चा जा सकता है Jammu और Kashmir को बिलोंग करता है, जिसका डोमिसाइल वहाँ का है। तो बेटा शुरू करता हूँ, लेकिन उस शुरू करने से पहले कुछ कैटेगरीज को बेटा मैं बताना चाहता हूँ, क्योंकि Jammu एंड Kashmir एक स्पेशल प्रोविंस है जिसके अंदर जो बेटा रिजर्वेशन की कैटेगरीज हैं वो भी हमारे यहाँ नॉर्मल जगह से डिफरेंट डिफरेंट हैं। तो प्लीज़ एक बार उसे सुन लें और फिर उसके बाद मैं शुरू करूंगा कि कौन कौन से कॉलेज Jammu और Kashmir के अंदर हैं और वहाँ पर जो टॉप रैंक्ड मेडिकल कॉलेज हैं उन टॉप रैंक्ड मेडिकल कॉलेज की बेटा Cutoff क्या रही है, पिछले साल के क्या ट्रेंड्स रहे हैं। तो वो बच्चा चाहे PWD कैंडिडेट है, चाहे वो बच्चा बेटा EWS है, चाहे वो जनरल है, मैं सबकी Cutoff यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। प्लीज़ बेटा वीडियो को एंड तक देखें, मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, पर जो इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है आपके लिए वो मैं बता रहा हूँ। पहली चीज़ बेटा, सबसे पहली कैटेगरी आती है O M। O M category को बेटा ओपन मेरिट बोलते हैं Jammu एंड Kashmir में, आप इसे यहाँ पर जनरल कैटेगरी बोल सकते हैं। अगला है बेटा वहां पर O C L, O S L, I am sorry, O S L. O S L का मतलब है कि आप बेटा उसको ओबीसी के इक्विवेलेंट मान सकते हैं यहाँ के हिसाब से। अगली है बेटा S T L. S T L का मतलब है शेड्यूल्ड ट्राइब। क्या बेटा? शेड्यूल्ड ट्राइब। तो वो भी कहाँ के? लेह लद्दाख के। तो शेड्यूल्ड ट्राइब से ST और एल से लेह लद्दाख। अगला है बेटा ST के, तो इसका मतलब है शेड्यूल्ड ट्राइब फ्रॉम के का मतलब कारगिल डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। अगला बेटा, अगला है हमारे पास A L C. A L C का मतलब है बेटा residence of adjoining actual life line of control, जो कि actual life line of control के आसपास रहने वाले लोग हैं। अगला है बेटा पीएसपी। पीएसपी का मतलब है पहाड़ी स्पीकिंग पीपल। उसके बाद है बेटा RBA, residence of backward area, मतलब ऐसे एरियाज में रहते हैं जहां पर डेवलपमेंट बहुत कम है। अगला बेटा OCS, OC, oh sorry OSC, I am sorry बेटा OSC। OSC का मतलब है बेटा weak and under privilege classes जो है, यहां पर बेटा आप उसको नॉर्मली EWS में काउंट कर सकते हैं, ठीक है। अगला है बेटा JKPM। JKPM का मतलब है children of state police personnel, या तो वहां पर जो Jammu एंड Kashmir के अंदर जो पुलिस पर्सन है उनके बच्चे। एंड अगला प्रोफेशंसी, प्रोफिशिएंसी, क्या लिखा है बेटा? Proficiency, proficiency in sports, I am sorry बेटा। तो स्पोर्ट्स कोटा के अंदर जो है उन, अगर स्पोर्ट्स कोटा के अंदर आते हैं तो वो JKPM में आते हैं। अब बेटा शुरू करते हैं कि टॉप मेडिकल कॉलेजेस जो Jammu एंड Kashmir वो हैं कौन से। सबसे पहले नाम आता है बेटा GMC ANANTNAG, अगला है GMC Baramulla, GMC Jammu, AIIMS Jammu, GMC Srinagar, Sher Kashmir Srinagar, GMC Doda, GMC Udhampur, GMC Rajouri, GMC Kathua, GMC हंदवारा हंदवारा और बेटा AIIMS VIJAYPUR. तो बेटा हम यहाँ पर टॉप कॉलेजेस की बात करते हैं और शुरुआत करते हैं बेटा AIIMS JAMMU से। तो बेटा यहाँ पर ऑल इंडिया कोटा से जो एडमिशन हुए थे सबसे पहले उसकी बात करते हैं, ठीक है। तो AIIMS JAMMU में बेटा पिछले साल 2023 का जो ट्रेंड रहा है वो क्या रहा है, तो जनरल पीएच मतलब general physical handicap PWD, general PWD बच्चे का एडमिशन 349 मार्क्स पर बेटा लास्ट टाइम वहां पर हुआ है और 2022 में यह एडमिशन 422 नंबर पर हुआ था। तो Cutoff में गिरावट आई है। और अगली बार और बेटा नॉर्मल जनरल की बात करें तो 664 नंबर 664 एंड EWS की बात करें तो 656 और बेटा ओबीसी की बात करें तो 660 और SC की बात करें तो बेटा 586 मार्क्स और ST की बात करें तो 549 मार्क्स पर लास्ट टाइम AIIMS JAMMU में एडमिशन हुआ है, ठीक है। अब GMC JAMMU की बात करते हैं, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज Jammu की बात बेटा करते हैं। तो यहाँ पर जब मैं बात करूंगा ना स्टेट कोटा की बात करते हैं सबसे पहले आ, तो बेटा अगर मैं स्टेट कोटा की बात करूं तो, तो मैं उसके अंदर OM word use करूंगा जो मैंने शुरुआत में आपको बता दिया है। तो OMPH बेटा जो स्टेट कोटा के अंदर एडमिशन हुआ है ना ओपन मेरिट फिजिकल हैंडीकैप बच्चे का, वो 404 नंबर पर हुआ है 2023 में और 304 नंबर में 2022 में हुआ था। बेटा जनरल की जो नॉर्मल Cutoff गई है ऑल इंडिया से वो गई है 648 नंबर 648, EWS की गई है 638, SC की गई है 551, ST की गई है 515 एंड ओबीसी की गई है बेटा 639 मार्क्स। अब बेटा एक और बात करते हैं कि STPH की क्या गई है स्टेट कोटा के अंदर, GMC JAMMU में स्टेट कोटा में बेटा ST फिजिकल हैंडीकैप बच्चे का एडमिशन लास्ट ईयर बेटा 183 मार्क्स पर हो गया था। तो कोई ST बच्चा है और पीएच है और Jammu Kashmir से बिलोंग करता है बेटा, मतलब फिजिकली हैंडीकैप बच्चा है PWD, तो 183 पर बेटा लास्ट टाइम एडमिशन हुआ था। उससे पहले बेटा 124 नंबर पर भी वहां एडमिशन हुआ है। तो अगर बेटा आपके 150 के आसपास नंबर है तो आप अपने आप को सेफ माने, GMC JAMMU आपको मिल सकता है। अगला बेटा ST की बात करें स्टेट कोटा में तो 438 नंबर 438, EWS की बात करें तो 385, SC की बात करें तो 489 मार्क्स पर और बेटा ओपन मेरिट के अंदर एडमिशन OM category जिसे बोलते हैं 540 मार्क्स पर बेटा एडमिशन लास्ट ईयर हुआ है, ठीक है बेटा। अब बात करते हैं हम GMC Anantnag government medical college Anantnag की बात करते हैं। स्टेट कोटा की बात कर रहा हूं बेटा मैं। स्टेट कोटा के अंदर बेटा OMPH बच्चे का जो एडमिशन हुआ है, मतलब ओपन मेरिट फिजिकली हैंडीकैप बच्चे का जो एडमिशन लास्ट टाइम हुआ था बेटा वो 325 मार्क्स पर हुआ था। ALCPH की बात करें तो बेटा आ, उनका हुआ था बेटा 127 मार्क्स पर हुआ था। ALCPH का कितने पर हुआ था बेटा? आ, वो ALC का मतलब मैं शुरू में बता चुका हूं कौन है, residence of adjoining actual line of control है, उसके आसपास रहने वाले लोगों को ये ALC का सर्टिफिकेट मिलता है। उसके अंदर भी अगर आप फिजिकली हैंडीकैप जो बच्चे थे 127 127 नंबर पर बेटा लास्ट ईयर GMC ANANTNAG में एडमिशन हुआ है। ओपन मेरिट के अंदर बेटा 570 500 OSC के अंदर बेटा OSC के अंदर 460, SC के अंदर बेटा 409 और PSP के अंदर बेटा 432 पर एडमिशन लास्ट ईयर हुआ है। अब बेटा GMC BARAMULLA की बात करते हैं, GMC government medical college Baramulla की बात करें ऑल इंडिया कोटा में बेटा 2023 में जनरल फिजिकल हैंडीकैप बच्चे का बेटा एडमिशन 347 मार्क्स पर हो गया था। बेटा नॉर्मल जनरल पीएच जो था, नॉर्मल जनरल Cutoff जो थी वो 626 गई, ओबीसी की 622 गई, EWS की 620 गई, SC की बेटा 531 गई, ST की बेटा 503 मार्क्स लास्ट टाइम 2023 में गई थी। अब बेटा बात करते हैं स्टेट काउंसलिंग वाइज डेटा की जो GMC BARAMULLA के बारे में है। तो OMPH मतलब open merit PWD candidate PH बच्चा जो है उसकी एडमिशन बेटा लास्ट ईयर 339 मार्क्स पर हुई थी। और बेटा STPH की बात करें तो लास्ट टाइम 182 मार्क्स पर कॉलेज मिल गया था और 2022 में बेटा 142 मार्क्स पर एडमिशन मिल गया था। तो वो बच्चा जो ST है और फिजिकली हैंडीकैप है और Jammu & Kashmir स्टेट से बिलोंग करता है तो वो बेटा GMC BARAMULLA में एडमिशन ले सकता है अगर उसके नंबर कहीं ना कहीं 150 के आसपास भी है तो। बेटा ओपन मेरिट की वहां पर जो रैंक गई थी या Cutoff गई थी वो 547 गई थी, OSC की बेटा 474, ST की बेटा 382 गई थी और SC की 402 मार्क्स बेटा लास्ट ईयर गई थी। अब बेटा GMC SRINAGAR की बात करते हैं तो वहां पर GMC में सबसे पहले ऑल इंडिया काउंसलिंग की बात कर रहा हूं तो 2023 में ऑल इंडिया काउंसलिंग में जनरल PWD candidate की बच्चे की बेटा एडमिशन 491 मार्क्स पर हुआ था। अब बेटा OBC PH, OBC physically handicap बच्चा श्रीनगर Jammu श्री मतलब सॉरी GMC SRINAGAR के अंदर बेटा 174 मार्क्स पर एडमिशन मिला है। तो वो बच्चे बेटा जो OBC हैं ऑल इंडिया कोटा के तहत GMC SRINAGAR लेना चाहते हो तो बेटा अगर आपके नंबर डेढ़ सौ से ऊपर और सौ से दो सौ से नीचे हैं तो कहीं ना कहीं बेटा GMC SRINAGAR भी आपकी काउंसलिंग लिस्ट में होना चाहिए। STPH का एडमिशन कितने पर हुआ ये जानकर भी आपको हैरानी होगी बेटा, 139 मार्क्स पर पिछले साल 2023 में STPH का बेटा, STPH मतलब ST बच्चा शेड्यूल्ड ट्राइब विद डिसेबिलिटी बच्चे का 139 मार्क्स पर बेटा लास्ट टाइम एडमिशन हो गया था। EWS की जो नॉर्मल Cutoff गई थी वो गई थी बेटा नंबरों की 636, SC की गई थी 545, ST की गई थी बेटा 562 और जनरल की गई थी बेटा 651 और ओबीसी की गई थी बेटा 635 मार्क्स। ठीक है बेटा, अब स्टेट कोटा की बात करते हैं GMC SRINAGAR में, तो बेटा OMPH मतलब ओपन मेरिट फिजिकल हैंडीकैप बच्चे का लास्ट ईयर एडमिशन 445 पर हो गया था। आ, बेटा ये वो बच्चे हैं जो कि Jammu & Kashmir से बिलोंग करते हैं, स्टेट कोटा की बात की जाए तब। और OSC PH का बेटा जो एडमिशन हुआ था, PH मतलब फिजिकली हैंडीकैप का जो एडमिशन हुआ था मार्क्स मार्क्स पर हो गया था बेटा। तो बेटा ध्यान से सुन ले, जो ओएससी से बिलोंग करते हैं और पीएच बच्चे हैं तो 160 नंबर पे लास्ट टाइम एडमिशन हुआ है बेटा जीएमसी श्रीनगर। और EWS पीएच की बात करें तो 362 पर एडमिशन हुआ है, तो 300 के आसपास अपने आपको सेफ स्कोर में रखना बेटा। आरबीए पीएच का बेटा 440, 411 पर एडमिशन हो गया था। EWS की बात करें नॉर्मल स्टेट कोटा में तो 384, एएलसी की बात करें तो 446, पीएसपी में Cutoff गया था 473, ST में गया था बेटा 484, SC में गया था बेटा 442 मार्क्स। ठीक है बेटा। और याद रखना बेटा ओ ओ SC वाले जो बच्चे हैं, फिजिकली हैंडीकैप जो बच्चे हैं, Jammu & Kashmir से बिलोंग करते हैं, तो लास्ट ईयर 160 पर हुआ था, मैंने बता दिया, और बेटा उससे पहले 156 पर हो गया था, तो इसका मतलब 150 से प्लस या 150 और 200 से नीचे भी है, तो आप ये बेटा जीएमसी श्रीनगर आपकी लिस्ट में होना चाहिए। अब जीएमसी डोडा की बात करते हैं, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज डोडा की बात करते हैं बेटा, 2023 ऑल इंडिया के अंदर जनरल Cutoff गया था 623, EWS गया था 619, ओबीसी गया था बेटा 621 और बेटा SC गया था 528 और ST गया था बेटा 486 मार्क्स। ठीक है, अब बेटा बात करते हैं state wise counselling, state counselling की बात करते हैं, स्टेट कोटा की जीएमसी डोडा में। तो बेटा ओपन मेरिट ओ पीएच बच्चे जो है, फिजिकली हैंडीकैप बच्चा जो है, उसका एडमिशन 282 मार्क्स पर लास्ट ईयर 2023 में हुआ था और 2022 में बेटा 162 मार्क्स पर भी कॉलेज मिला हुआ है। तो 200 के आसपास अगर आपके नंबर हैं और बेटा आप Jammu & Kashmir से बिलोंग करते हैं और ओपन मेरिट के अंदर बेटा आप फिजिकल हैंडीकैप बच्चे हैं, तो 200 के आसपास आप बेटा इस कॉलेज को लिस्ट में रखना, मिलने के चांसेस बन रहे हैं। और बेटा नॉर्मल ओपन मेरिट जो गई थी वो 537 गई थी, SC की बेटा 420 गई थी, एसटीके की बेटा 441 गई थी, ओएससी की बेटा 444, एसटीएल की बेटा 312 और ST की बेटा 369 और पीएसपी की बेटा 422 लास्ट टाइम बेटा 2023 में Cutoff गई थी। ठीक है बेटा, तो ये मैंने टॉप मेडिकल कॉलेजेस बेटा कवर किए हैं Jammu & Kashmir के। ऑल इंडिया वाले बच्चे जो कि बेटा इंडिया से, ऑल इंडिया से जितने भी स्टेट्स हैं वहां से अगर Jammu & Kashmir में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये जानकारी उनके लिए भी है। और स्टेट काउंसलिंग का डेटा मैंने इसलिए बताया था कि Jammu & Kashmir वाले हमारे जो बच्चे जो हमसे जुड़े हुए हैं, जुड़ने वाले हैं, वो बेटा इस डेटा को सुनकर काउंसलिंग में हेल्प ले सकें या आइडिया लगा सकें कौन सा कॉलेज उनको मिलने जा रहा है या नहीं मिलने जा रहा है। बेटा जो कॉलेज छूट गए हैं अगर उनकी इंफॉर्मेशन भी चाहिए, उनका डेटा भी चाहिए, तो बेटा कमेंट सेक्शन नीचे खुला हुआ है, कमेंट्स डाल दीजिए। अगर कमेंट्स अच्छे होंगे, वीडियोस पे अच्छा रिस्पॉन्स होगा, तो बेटा मैं वो डेटा भी जल्दी से जल्दी आपके लिए लेकर आऊंगा। अगर बेटा जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं ये अपडेट्स बेटा लाता रहूंगा। और बेटा आपकी मैं मदद प्रिपरेशन में, काउंसलिंग में है और हर तरीके से बेटा जो मदद मैं कर सकता हूं, स्पेशलिटी बेटा पीडब्ल्यूडी वाले बच्चे, है ना। बाकी बेटा किसी और से ऐसा नहीं है कि दूसरों से हमारा कोई वैसा है कि हम उसकी हेल्प नहीं करना चाहते, पर पीडब्ल्यूडी वाले बच्चे बेटा क्या है, उनकी हेल्प थोड़ा सा कम हो पाती है, तो उनके लिए बेटा हम इस चैनल को ग्रो करना चाहते हैं। तो ठीक है बेटा, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद वीडियो को एंड तक देखने के लिए।